Hello friends, welcome back to my channel. मैं reshutyagi आज आपको पजामे की कटिंग और stitching दोनों ही बताऊंगी। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। दो मीटर मेरा कपड़ा है, कपड़े की मैंने चार तह बनाई, बंद भाग से खुले भाग की तरफ मैंने निशान लगाया। दो इंच मैंने ऊपर से नेफा लिया, हिप का फोर सॉरी हिप का थ्री और हिप का थ्री। तो इस तरह से यहाँ पर मेरे जिस तरह से है कि फोर्टी मेरी फोर्टी टू हिप है पजामे की, तो मैंने यहाँ से लिया फोर्टीन, ठीक है। फिर इस तरह से ही मैंने यहाँ पर भी इसको फोर्टीन लिया। अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा आपका आसन ज़्यादा तो आप थर्टीन भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसको फोर्टीन लिया। तो यहाँ पर ना इस तरह से मैंने इसको एकदम लाइन सीधी एक बॉक्स बना दिया। ये देखिए चौदह मेरा ऊपर गया, साइड में चौदह और नीचे। अब मैंने जितनी इसकी लंबाई है उतनी लंबाई ली और डेढ़ इंच मैंने नीचे मोड़ने का ले लिया। थोड़ा फ्रेंड दिख नहीं रहा है, लेकिन आप ना यहाँ से देखिए नेफे से नीचे मैंने इस तरह से इसकी लंबाई नापी और जो मेरी मोहरी है ना उसको मैंने आधा किया और उसका निशान लगा दिया। अब मैंने यहाँ से हिप से इंची टेप को जहाँ पर मेरी मोहरी थी वहाँ पर तिरछा किया। मेरे पास ये शेप पट्टी है तो मैंने इससे ही निशान लगाया, तो इससे ना थोड़ी सी ठीक तरह से शेप आ जाती है, क्योंकि इंची टेप तो हम बिल्कुल सीधा रखेंगे, थोड़ी सी गोलाई दे देती है। तो इस तरह से ये मेरा हो गया। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही इजी और कम टाइम में किस तरह से पजामे की कटिंग हो गई है। तो इस तरह से आप भी बनाइए। यहाँ रखा मोहरी का आधा, तो अब मैं इसकी कटिंग कर देती हूँ। फ्रेंड बहुत ही इजी है ये बनाना, आप पजामे से भी अपना मेज़रमेंट ले सकते हैं। और मैं इसमें ना फ्रेंड्स बिल्कुल भी एक्स्ट्रा कुछ नहीं लेना है सिलाई का, क्योंकि इसमें ना बहुत कम, सिर्फ आधा आधा इंच कपड़ा ही जाता है पजामे में, तो एक्स्ट्रा हमें कुछ नहीं लेना है। तो इस तरह से यहाँ से मैंने इसकी कटिंग कर दी। ये देखिए इस तरह से कटिंग हो गई है। फ्रेंड्स उनको ना जिनकी मैं कटिंग करा रही हूँ, जो मेरे स्टूडेंट हैं, उनको ना सिंपल पजामा ही कट करना था, लेकिन उन्होंने ना कहा कि मुझे मियानी कट करना सीखना है, तो आप भी ना इस तरह से ही किस मियानी कैसे काटते हैं वो देखिए। पाँच इंच मैंने इसकी चौड़ाई ली है और सात इंच इसकी लंबाई है। इस तरह से एक पीस कट किया और इस कोने से उस कोने तक मैं इसको कट कर दूंगी। देखिए यहाँ से मैंने इसको इस तरह से पकड़ा और ऐसे मैंने इसको कट कर दिया।
कट होने के बाद एक तरफ ये सीधी लाइन आएगी और लेकिन एक तरफ जैसे कट हुआ ना तो थोड़ा उरेब आ गया है, तो उसको भी आप पहले एक सार कर लीजिए। और यहाँ से ना जितना मैंने उधर से नापा था कि जैसे छः इंच आ गया है, तो आप इसी तरह से ही इधर से नाप के और यहाँ पर इसकी कटिंग कर देंगे। बहुत ही इजी तरीके से है फ्रेंड्स, म्यानी लगा सकते हैं आप। इस तरह से इसको हल्का सा देखिए ये कट गई है। अब मैं इसकी stitching बताती हूँ आपको। पजामे को सिलना बहुत ही इजी है। इस तरह से डबल तह लगाई मैंने कपड़े की, तो इस तरह से ही मैंने इसको खोल दिया। तो दो पीस इधर, मतलब दो, एक ये जो आसन है इसके दो पीस पकड़ के मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दूंगी और इसी तरह से ही मैं उधर की तरफ लगा दूंगी। जैसे कि आपको पता है फ्रेंड, चाक में बनाते हैं ना, सुई इधर यहाँ नीचे की और वापस, तो ऐसे ही सेम करेंगे। और इस तरह से ना इसको इधर जो ये कपड़ा है इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और सीधी सिलाई दोनों तरफ। नहीं तो आप इसको इस तरह से ऊपर इसका नेफा बना लीजिए और एक तरफ ही मोड़ के और सिलाई लगा दीजिए। आप इस पे इंटरलॉक करा सकते हैं, लेकिन पजामे में ना ये चपटी सिलाई ही लगती है। इसके बाद आप इसका नेफा बनाएंगे, एक बार ऐसे करके पूरे पे सिलाई लगा लीजिए, क्योंकि जो मैं बिगनर्स जो होते हैं ना, मेरे पास भी जो लड़कियां शुरू में ही सीखती हैं तो इतनी नहीं कर पाती हैं फिनिशिंग से, तो मैं इसी कोशिश में रहती हूँ कि हम बारीक से बारीक चीज़ें आपको समझाऊँ। तो सबसे पहले मैंने एक बार फोल्ड करके सिलाई लगाई और फिर वापस फोल्ड किया। इस तरह से आप इस पर नेफा बना देंगे। बहुत ही इजी तरीका है। जैसे आ, इसको मैंने अब इस तरह से सिलाई लगा दीजिए और ये पूरा रेडी हो गया। देखिए फ्रेंड्स, नेफा बन गया है। अब इसको यहाँ से डबल दो तय इधर है, दो उधर, तो यहाँ से मैंने ऐसे किया निशान, जैसे मेरा निशान लग रहा है आप इधर से ले जाइए और दूसरी तरफ तक ले जाएंगे। इस तरह से साइड में इसमें सिलाई लग जाएगी। दोनों तरफ सिलाई लगने के बाद, क्योंकि फ्रेंड्स हम नीचे का ना बाद में मोड़ेंगे, पहले हम साइड में सिलाई लगा देंगे। अब हमें नीचे से मोड़ना है, इसके लिए यहाँ से ऐसे करें, एक्स्ट्रा धागा है वो कट कर दीजिए। यहाँ से आपने एक बार मोड़ा और वापस फिर दूसरी बार मोड़ा। इस तरह से मोड़ के आप यहाँ पर पिन लगा दीजिए, नहीं तो आप सुई से कच्चा कर लीजिए।
फ्रेंड्स, अगर आप सही तरीके से सिलाई करेंगे तो सिलाई बिल्कुल भी टफ नहीं है। जल्दबाजी में कोई भी काम करेंगे तो हमेशा ना ना तो फिनिशिंग आ पाएगी और ना आप अच्छे से कर पाएंगे। या तो आप इसको मोड़ के किसी चीज़ हाथ से अपने थोड़ा दबा दीजिए तो ये थोड़ी सी ना पता लग जाता है, नहीं तो चौक से निशान लगाइए कि आपको कितना मोड़ना है। इसी तरह से ही दोनों तरफ मैंने इसको मोड़ दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही कम टाइम में बहुत ही जल्दी किस तरह से पजामा रेडी हो गया है। तो आप भी इसी तरह से ही बनाइए और मुझे बताइए कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। मेरी वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, जिससे मेरी नई वीडियो आपको पता लग जाए। ठीक है फ्रेंड्स, नमस्कार।